गुड मॉर्निंग बच्चों। आज आपका है फिजिक्स के सेकंड पार्ट का यूनिट फर्स्ट का लेसन नंबर टू, प्रकाश का गोलीय पृष्ठों, प्रकाश का गोलीय पृष्ठों पर अपवर्तन या लेंस के बारे में। अगर बात करें तो इसको समझने से पहले आपको कुछ बातें समझनी पड़ेंगी। जैसे यहाँ पे कुछ चिन्ह होते हैं, चिन्हों के बारे में तो दूरियों को नापते कैसे हैं। जैसे मान लीजिए ये कोई भी एक लेंस था, तो यहाँ पे इसका प्रकाशीय केंद्र होता है। तो हमेशा जब लेंस हो या कोई भी गोलीय पृष्ठ होगा तो उसमें जो वस्तु की स्थिति होगी वो हमेशा किस दिशा से, इसे कहते हैं बाएँ साइड, तो बाएँ साइड से ली जाएगी, यहाँ पे वस्तु होगी। दूसरी चीज़, अगर ये प्रकाशीय केंद्र है तो प्रकाशीय केंद्र के बाएँ साइड की जो भी दूरियाँ होती हैं उसे निगेटिव लेते हैं और इधर की दूरियों को पॉजिटिव लेते हैं। ऊपर तो पहला आपका वो यही पॉइंट है कि प्रकाश पर जो प्रकाश किरणें डालेंगे या वस्तु की स्थिति होगी वो हमेशा बाईं साइड में होगी, बाईं ओर से पड़ेंगी। फिर क्या है, सभी दूरियाँ जो है प्रकाशीय केंद्र के मुख्य अक्ष से यहाँ से नापी जाएंगी, ठीक है। तो तीसरा क्या है, बाईं ओर की जो दूरियाँ हैं वो ऋणात्मक होंगी और इधर की दूरियाँ जो दाईं ओर की होंगी वो धनात्मक होंगी, और ऊपर की दूरियाँ जो होंगी वो धनात्मक होंगी और जो नीचे की होंगी वो ऋणात्मक होंगी। तो ये इतना कॉन्सेप्ट है। इसके बाद में अब आपका क्या है, कोई कोई भी गोलीय पृष्ठ होता, अब गोलीय पृष्ठ कैसा हो सकता है, या तो अवतल हो सकता है या तो उत्तल। तो हमने कहा एक अवतल पृष्ठ है, उस पर क्या अपवर्तन क्या होगा, तो अपवर्तन के लिए सूत्र <clears throat> अपवर्तन के लिए सूत्र या हाँ अपवर्तन के लिए सूत्र, ठीक है। तो हमने यहाँ पे माना एक गोलीय पृष्ठ है जो कैसा है, अवतल है। अवतल का मतलब अंदर की ओर दबा हुआ, ठीक है। तो माना कि अगर कोई अवतल पृष्ठ होगा, अवतल का मतलब है कि उसका एक कर्व के रूप में होगा, जो कर्व होगा तो उसका एक वक्रता केंद्र भी होगा। तो हमने कहा वक्रता केंद्र क्या है, सी है। और लेंस की जो ये जो बीच से जाती है उसे कहते हैं मुख्य अक्ष, जो कहते, अगर इसे माना हमने क्या ध्रुव मान लिया, तो कहा उसके उसके ध्रुव से एक जो अक्ष जाती है उसे मुख्य मुख्य अक्ष पर एक वस्तु स्थित है, कौन सी, ओ, ठीक है, जो ध्रुव से कितनी दूरी पर है, यू दूरी पर है। <clears throat> फिर अभी हमने आपको बात बताई कि जो इधर की दूरियां होती हैं वो माइनस के लिए आती हैं। फिर मान लो अगर ये एक पृष्ठ है, ये ग्लास है, ग्लास का बना होगा तो उसका एक अपवर्तनांक होगा, वो क्या होगा, एन है, ठीक। तो अब मान लो पृष्ठ ये वस्तु थी, उससे कुछ किरणें चलती हैं और चलने के पश्चात कहाँ टकराती हैं, बिंदु ए पर टकराती हैं।
बिंदु ए पर टकराती हैं, ठीक है। जब बिंदु ए से टकराएँगी तो हमने कहा कि यहाँ से इसका एक वक्रता केंद्र था जो आर था, तो वहाँ से एक अभिलंब जो जाएगा हमेशा लंबवत होता है तो वक्रता केंद्र से होकर जाता है, ये अभिलंब हो गया। अभिलंब ये हमारा अभिलंब है, तो इससे हमने इससे पहले वाले आपको पढ़ाया था अपवर्तन, जो आपतित किरण अभिलंब से जो कोण बनाती है वो क्या होती है, आई होती है, या आपतन कोण होता है उसे आई से प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये आई हो गया। अब ये आपतित किरण जब आगे चलती है तो क्या होगा, अब क्योंकि जब क्या <clears throat> सघन, ए, ये विरल माध्यम था, ये सघन माध्यम, तो विरल से सघन में जाती है तो अभिलंब की ओर जुड़ जाती है, झुक जाएगी, तो यहाँ पे ये जो अपवर्तन कोण होगा वो आर होगा। यही अगर दोनों किरणों को हम पीछे बढ़ाते हैं तो इसका मतलब इनके बीच का कोण भी क्या होगा, विपरीत वाला कोण होता है वो भी आर ही होगा, ठीक है। तो ये इतनी बात यहाँ पे बताई गई। तो और जब हम इनको पीछे कहीं पर मिलाते हैं तो ये मुख्य अक्ष को एक बिंदु पर काटती हैं आई पर, वहाँ पे उस वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। तो अब हमने माना क्या, यहाँ से माना जो वस्तु से ध्रुव के बीच की दूरी है, क्योंकि ध्रुव से ही दूरी मानेंगे, ध्रुव से हमने इसकी दूरी मानी कितनी है, यू है, किसकी वस्तु की स्थिति की है यू, इधर की दूरी है इसलिए माइनस। अब हमने कहा उसका वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बना, आई पर बना, तो आई से पी के बीच की जो दूरी होगी उसे वी से प्रदर्शित करते हैं, वी हो गया। ये इधर की ओर है तो ये भी क्या माइनस की ली जाएगी। अब पी से सी, सी क्या है, वक्रता केंद्र है, तो उनके बीच की जो दूरी होती है वक्रता केंद्र क्या होती है, वक्रता त्रिज्या कहलाएगी, इसे आर से प्रदर्शित कर देंगे तो पी सी बराबर आर हो जाएगा। हमने कहा मुख्य अक्ष से ये जो, जो बिंदु था इसकी ऊंचाई कितनी है, एच है, तो एच हो गया, ठीक है। स्नेल के नियम से, क्योंकि यहाँ पे जब अपवर्तन हुआ, क्योंकि उसकी ओर झुक गई तो अपवर्तन होगा, अपवर्तन के लिए क्या होगा, स्नेल का नियम लगाते हैं, एन बराबर sine I upon sine R, तो आई अभी आपको हमने बताया ये था और आर ये हो गया, ठीक है। अगर आई और आर, क्योंकि ये कोण अगर बहुत छोटे होते हैं तो यहाँ पे इनके ट्रिग्नोमेट्रिक जो मान होते हैं, साइन आई जो है आई के बराबर हो जाता है, जो साइन are होगा वो आर के बराबर हो जाएगा। तो इस तरह जो आई है एन बराबर क्या होगा, आई अपॉन are या आई बराबर एन आर। अब यहाँ से <clears throat> आप समझिए, अगर मान लेते हैं कोण ए ओ पी ये हमारा हो जाता है अल्फ़ा, और जो ए I P है वो हो जाता है बीटा, और जो ए सी पी है वो हो जाता है गामा, ठीक है। तो हम्म। तो अल्फ़ा बीटा गामा, अगर यहाँ पे त्रिभुज लें ए ओ और सी, ए ओ सी में जब हम आते हैं तो गामा क्या होगा, एक बहिष्कोण है। बहिष्कोण जो होता है दो अंतःकोणों का योगफल होता है। तो अंतःकोण यहाँ पे अल्फ़ा है, ए, ये आई है और ये अल्फ़ा है, तो इसका मतलब गामा बराबर क्या होगा, आई प्लस अल्फ़ा। इसी तरह अगर हम ए ओ आई लें तो उसमें क्या होगा, बीटा बराबर <clears throat> beta बराबर यहाँ पे कौन ए आई सी अगर लेते हैं तो उसमें आर प्लस बीटा बराबर गामा हो जाएगा, ठीक है। तो गामा बराबर अभी अल्फ़ा प्लस आई हुआ, तो आई बराबर अगर निकालते हैं गामा माइनस अल्फ़ा। इसी तरह ट्रायंगल हमने आई सी ए लिया, मतलब त्रिभुज आई सी ए लेते हैं तो उसमें गामा बराबर बीटा प्लस आर होगा, तो आर बराबर गामा माइनस बीटा। तो समीकरण एक जो स्नेल का नियम है उसमें अब यही वैल्यू पुट कर दिए हैं किसकी, <clears throat> आई और आर की। तो गामा माइनस अल्फ़ा बराबर एन गामा माइनस बीटा। तो यहाँ पे गामा वाले टर्म को पहले इसको हमने ओपन कर दिया तो इसका अंदर भी मल्टीप्लाई हुआ, इसमें भी, तो N gamma minus N beta. फिर जब गामा वाले टर्म को एक पास में ले आते तो इसको इधर लाए, इसको इधर ले गए, तो गामा एन गामा ये हुआ, इधर ये आएगा तो माइनस का हो गया, माइनस गामा, ठीक है। <clears throat> उसके बाद में एन बीटा ये इधर गया तो ये पॉजिटिव हो गया, तो एन बीटा माइनस अल्फ़ा। हमने गामा यहाँ पे दोनों जगह है तो गामा कॉमन कर लिया, तो गामा जब कॉमन किया तो एन माइनस वन और ये, ठीक है, ये हमारी इक्वेशन सेकंड हो गई। इसी प्रकार अल्फ़ा बीटा गामा को क्योंकि हमने कहा क्या है, अल्फ़ा बीटा गामा बहुत छोटे हैं, क्योंकि इसे भी हमने माना है तो इसे भी हटाएंगे। तो अगर यहाँ पे अल्फ़ा बराबर टेन अल्फ़ा, क्योंकि अगर ये अल्फ मतलब कोण अगर बहुत छोटे होते हैं तो वहाँ पे उनके जो ट्रिग्नोमेट्रिक मान है उनको हटाया जा सकता है, साइन अल्फ़ा साइन को और टेन को। वैसे ही यहाँ पे अल्फ़ा बीटा गामा में हमने टेन मान लिया। अब यहाँ पे चित्र से थोड़ा समझते हैं। अगर ये कोण अल्फ़ा है तो अगर ये हमने ऊंचाई मानी तो ए टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार। तो यहाँ पे A M upon O M, O M, क्योंकि ये दूरी इसके पास में है पी के, अगर मान लीजिए कोण बहुत छोटे हो जाएंगे तो ये दूरी लगभग पी के पास आ जाएगी, तो ओ एम को हम ओ पी लिख सकते हैं। तो इस तरह क्या आया, <clears throat> tan alpha बराबर A M upon O P. इसी तरह टेन बीटा बराबर अगर यहाँ पे ये वाला ट्रायंगल लें तो टेन बीटा बराबर A M upon I P, अगर ये वाला लेंगे तो टेन मतलब टेन गामा बराबर A M upon C P, ठीक है।
तो यहाँ पे टेन अल्फ़ा बराबर ये, अब उसकी ए एम बराबर क्या था, एच था, और ओ पी बराबर यू था, लेकिन माइनस का था तो इसलिए माइनस ऊपर आ गया, क्योंकि ये हमने कहा लगभग बराबर होंगे तो इसलिए बराबर लिख दिया। तो इसी तरह टेन बीटा, इसी तरह टेन गामा। यहाँ पे समीकरण दो में अल्फ़ा बीटा गामा की वैल्यू पुट कर देंगे, तो यहाँ पे जब पुट करेंगे गामा बराबर <clears throat> minus का एच अपॉन आर, ये हुआ एन माइनस वन, एन की जगह, फिर बीटा की जगह पे, बीटा की जगह पे minus H upon V, alpha की जगह पे माइनस एच अपॉन you, ये पुट कर देंगे। एच यहाँ पे माइनस एच दोनों यहाँ पे कॉमन है, यहाँ पर भी है, तो हमने यहाँ से कॉमन कर लिया। यहाँ पे एन अपॉन we बच गया, यहाँ पे माइनस वन अपॉन you बच गया, यहाँ से माइनस एच कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे N minus one upon R is equal to N upon V minus one upon U. ये हमारा फार्मूला होता है किसका, अपवर्तनांक निकालने के लिए। जब हमें उसकी या अपवर्तनांक दिया गया हो या वक्रता त्रिज्या निकालना, मतलब इनके बीच का एक रिलेशन होगा। किसके बीच में, किसी वस्तु की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति तथा वक्रता त्रिज्या दी गई हो और उसका अपवर्तनांक दिया गया हो, तो हम इनके बीच में रिलेशन ये होगा। Okay, thank you.